मैं सविन सिंग अपनी जियोग्रफी की लेक्चर सिरीज में आप सभी लोगं का स्वागत करता हूँ. आज हम स्थानी पवनों खास करके चिनूख और फवेन पवन पर चर्चा करेंगे. Today I will discuss on the local winds, particularly चिनूख और फवेन. चिनूख हवा उत्तरी अमेरिका में राकीस परवत के पूर्वी धलान की पदस्थली पर चलने वाली एक गर्म और सुष्क हवा है, जो संजुक्त राज अमेरिका के दक्षिन में कोलरेडो से लेकर के उत्तर में कनाडा के ब्रिटिस कोलंबिया तक प्रवाहित होती है. चिनूख हवा को चिनूख क्यों कहते हैं? इसका नाम करण पस्चमी संजुक्त राज अमेरिका के तटिये छेत्र में रहने वाले जो आदिवासी थे, मूल निवासी थे, उनका नाम वो चिनूख थे. उन्ही के नाम पर इस गर्म और सुस्खवा का नाम चिनूख किया गया है. The name Chinook Wind has been derived from the original tribes Chinook living on the western coast of North America, mainly United States of America. अब हमें इनकी विसेस्ताओं के पहले इसकी उत्पत के विसे में चर्चा करनी चाहिए. We must know the process of, mechanism of, origin of Chinook Winds. Actually, वास्तों में चिनूख हवा चक्रवाती उत्पत वाली है. और एक्च्वली दे चिनूख विंड इस आप साइक्लोनिक ओरिजिन. सरत काल में प्रसांत महासागर से उठने वाले बनने वाले चक्रवात पुर्व दिशा की तरफ चलते हैं और संजुक्त राज अमेरिका के पुर्वी तटी पहाड़ियों को पार करके, जब ये राकीस परवत के पश्मी धलान के सहारे उपर उठते हैं, तो यहाँ पर हवाओं का तापमान सुष्क अडियाबेटिक रेट से प्रती एक हजार मीटर उपर जाने पर कम होता जाता है. कि अफिडिया है। Crossover, the coast ranges and strikes the western slope of rocky mountains, the winds are forced to ascend and therefore the winds cool down, temperature drops at the rate of 10 degrees centigrade per thousand meter according to adiabatic rate. इस तरह से ये चक्रवाती हमाएं राकीस के पच्चमी धलान पर परयाप्त बरसा करती हैं, लेकिन जब राकीस को पार करके पूर्वी धलान के सहरे नीचे उतरती हैं, तो पुना हसुस का डियाबेटिक रेट से इनके तापमान में 1000 मीटर नीचे जाने पर 10 degrees centigrade की दरसे दी हो जाती हैं, इस साइकलोनिक स्टार्म इल्प प्रिसिपिटेशन अंग वेस्टन स्लोप अप्डरा की माउंटेंस, ब्ट वेनवर दे विंच्रास ओवर दी राकीस माउंटें, अंड डिसेंड अलंग दे इस्टन स्लोप, तेम्परेचर राइज इस अडरेट आप तें पास, नीचे उतरती है, उस समय वहां सरतकाल का तापमान माईनस 10 से माईनस 20 डिगरी सेंटीगरेघ होता है, लेकिन इन होआँ का तापमान 10 से 20 contractors होता है, जैसे ही ये होआँ वहां पहुँचती हैं, अचनक तापमान जो है बीस से 40 डिगरी सेंटीगरेघ हो جाता है, I'm sorry ब हिमावरण होता है वो अचानक पिखल जाता है Normally, the average temperature during winter season on the ground surface at the footheels of the eastern rocky mountain slopes is minus 10 to minus 20 degree centigrade and the temperature of the Chinook wind is 10 to 20 degree centigrade so the moment these winds reach the ground surface along the eastern slope of the rocky mountain temperature suddenly rise 20 to 30 degree centigrade and therefore the snow, the ice melts it as if by magic जैसे लगता है जादूई असर होता है और यह हिम पिखल जाती है इसलिए चिनूख हवाओं को यहाँ snow eater कहते हैं This is why the Chinooks are called snow eater in North America इस पर प्रतियोगी परिक्षाओं में प्रस्न पूछे जाते हैं चार आप्संस दे दिये जाते हैं पूछ लिया ता इसमें कौन सी चिनूख हवा के लिए प्रयोग किया जाता है या कौन सी इसमें से हवा snow eater कही जाती है यह चिनूख हवा का प्रभाव राकीज के पूर्ब में ग्रेट प्लेंस के पश्मी भाग और कनाड़ा में राकीज के पूर्बी धलान के सहारे प्रेयरी के पश्मी भाग में इस चिनूख हवा का प्रयात प्रभाव होता है the western part of great plains along the eastern slope of राकीज mountain इसके आने से बर्ब के पिघल जाने से हरी हरी घासे जाड़े की दिनों में उगाती हैं, चरागाह आबाद हो जाते हैं और पसुचारण उद्योग को बहुत बढ़ हवा मिलता है। बिकॉस अपड़ाइबल आफ चिनुक विंड दूरिंटर सीजन और बिकॉस अफ मेल्टिंग विद शनौ दिग्राउश कम आउट अंदी ग्राउट सर्फेस, पास्चर्स आर ओपन और दाट इनकारजेश दी पास्टोरल इंडस्ट्री ये तो इनका पॉजिटिव धनात्मक प्रभाव है, लेकिन इनका रिडातमक निगेटिव इफेक्ट भी होता है, क्या कि जब तक धरातल के उपर हिमावरण होता है, नीचे मिट्टी की नमी बनी रहती है, लेकिन जैसे ही ये हिमावरण पिगल जाता है, तो मिट्टी की नमी जो है वास्पी करंद्वारा सुष हो जाती है जो spring season में ग्यों की खेती के लिए नुकसान दे होता है the negative impact of Chinook winds is that during winter season till the ground surface is covered by snow and ice the moisture of the soils below remains intact but whenever the ice cover and snow cover is removed because of arrival of Chinook wind the moisture in the soil is evaporated the soils become dry and that is not beneficial to agricultural activity particularly serving up spring wheat कि इसी तरह से कि हवा यॉरप में शुटिजर लेंड दख्षणी जर्मनी और आस्ट्रेडिया में प्रवाहित होती है जबकि आर्द रहुआएं रूम सागर के ऊपर से आती हुई आस पर्वत के दख्षणी धवान पर पर्याद बरसा करती हैं लेकिन उत्तर की तरफ आसको पार करके जब नीचे उतरती हैं तो गरम और सुस्क हो जाती हैं जब दो चिनुक इसकाल प्वेन यूजर्ण यूटर्ण अजर्मनी और आस्त्रिया Here the humid air coming from over the Mediterranean Sea, blowing northward, when it strikes the southern slope of the Alps Mountain, there will rain fall. But when they cross over the Alps Mountain and descend along the northern slope, they are warmed up according to dry adiabatic rate, and they become dry and warm. And such conditions are found in the valleys of Schutagerland, southern Germany and Austria. Jab yeh hawaii fuan wind Schutagerland ki ghaatiyon mein pahunchti hai, toh barf pighal jati hai, aur saratkalin mausam suhaana ho jata hai, hotels, restaurants, or pubs khule rahate hai, aur charo tarap, chahal pahal bhe aapt ho jati hai. So whenever these fuan winds reach the valleys in Schutagerland, then there is a very pleasant weather because of melting away of ice and snow, the hotel, restaurant, and pubs are open, and therefore the tourist industry flourish in the valleys of Schutagerland during winter season. This is why the valleys of Schutagerlands are called climatic oasis. Yehi karan hai ki Schutagerland ki ghaatiyon ko jalwaayu nakhlistan kehatte hai, climatic oasis kehatte hai, yeh inka positive impact hai yahaan par, Schutagerland me, jis karan hai tourist industry jyoh hai, waha jare ke dinon mein bhi khuli rahati hai, abad rahati hai, Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.